पांच साल बड़े एक्तर की माभी बनी नहीं मिला उम्र के हिसाब से काम साल 2012 में हुए निर्भया कांड पर बनी निटफिलिक्स की वेब सीरीज दिल्ली क्राइम इन दिनो जबर्दस्ट चर्चा में है सीरीज में निर्भया कांड की रियल साइड स्टोरी दिखाई गई है सीरीज में शेफाली शहाव हम किरदार में है शेफाली का किरदार रियल लाइफ में दक्षणी डिली की डीसी पी छाया शर्मा से प्रेरित है इस किरदार के बारे में शेफ हाली का कहना है कि अगर चाया शर्मा नहीं होती तो निर्भाया कांड की कहानी खुट और ही होती उन्होंने इस पूरे केस में नयाय दिलाने के लिए बहुत काम किया है शेफ हाली शाहाग बॉलिवुड की मशूर एक ट्रेस हैं उनके पूरे करियर पर नजर डालें तो शुरुवात से ही शेफ हाली ने अपनी उम्र से ज़्यादा बड़े रोल किये हैं शेफ हाली के करियर की शुरुवात में ही हसरतें सीरियल में काम किया था इस शो में उन्हें मा का रोल करना पड़ा शेप हाली ने टीवी शो के साथ कई फिल्मों में भी अहम किरदार निभाए रंगीला फिल्म से डेब्यू करने वाली शेप हाली ने अमिता बच्चन, अक्षे कुमार, अनिल कपूर जैसे स्टार्स संग काम किया है दिल्चस्प ये है कि शेप हाली ने जब 2005 में आई फिल्म वक्त में काम किया उस वक्त शेप हाली की उम्र 34 साल थी शेप हाली ने 34 साल की उम्र में 5 साल बड़े अक्षे कुमार की मा का और 64 साल की उम्र के अमिता बच्चन की पतनी का रोल किया था शेफाली शाह ने अपने अब तक के करियर में बेशक छोटे लेकिन धमदार रोल किये हैं शेफाली ने फिल्म सत्या के लिए फिल्म अथेयर अवार्ड जीता था उन्हें साल 2007 में फिल्म दे लास्ट लियर के लिए नैशनल अवार्ड भी मिल चुका है शेफाली की पसरन लाइफ में दूसरी शादी से दो बेटे हैं शेफाली ने पहली शादी साल 1997 में एक्तर हर्ष चाया से की थी साल 2001 में हर्ष संग तला के बाद शेफाली ने विपुल शाह संग दूसरी शादी रचाई